मौसी अरे नंदनी हाँ बिटिया राधा बस बस नंदनी आ गई जा अले अले ये कौन पुलिश वाली पुलिश वाली नहीं नानी इंस्पेक्टर मेरे पास तो गन भी है अया अपनी नानी को मारोगी तो नहीं अभी अभी जित करके लिया है इसने और मजाले कोई उतरवा दे कैसी हो राधा ठेक हो जीजी पानी नानी तो अंदर जाके हाथ मू धोले सफर से तक गई होगी इसके मैं धुला दूंगे राधा ये कमरे की खेड़किया बंद कर दे तुम्हें पता है अन्नू यही समय होता है दुश्मनों का घर में घुसने का पर कुन से दुश्मन नानी? मच्छर जो मलीरिया जैसी बीमारी फैलाते हैं नानी तुम घबराना मत मेरे पास बंदूख है ना? हाँ पर नानी यह मच्छर मलीरिया कहां से फिलाते हैं? जब यह मच्छर किसी ऐसे आत्मी को काटता है जिसे मलीरिया हो फिर वही मच्छर किसी दूसरे आत्मी को काटता है तो दूसरे आदमी को भी मलेरिया हो जाता है और इसी तरह से ये मलेरिया का चक्र बढ़ता है पस इसी चक्र को हमें तोड़ना है बोलो, हो तैयार? हाँ नानी अनू, तुमने अपनी मम्मी के तरह नए वाले कपड़ी क्यों नहीं पहने? लंबे बाजू वाले जो नानी लाई थी आपके लिए? मैं मैं अपने पली जस नहीं बदलूँगे पर बेटा, हमें मच्छरों से लड़ाई तो करनी है ना? पूरी बाजू के कपड़े पहने हो, तो मच्छर हाथों पर नहीं काट सकते नहीं मैं नहीं ड़ड़ती मच्छरों से रहने दीजे न मौसी वैसे भी मच्छरदानी के अंदर ही तो सोने वाली है कल बदलवा देंगे, अब आप भी सोचाएए नहीं नानी, पहले मुझे कहानी से ना कहानी? सो गई अब आप भी सोचाएए मौसी विसी एक बात कहूं मौसी मेरा भी बड़ा मन कर रहा था खुले आसमान के नीचे सोने क्या आंगन में ये क्या कह रही है बेटी तू? देख, तू पेट से है और इस समय तेरे लिए मलेरिया से इकलोदा बचाव है ये कीट नाशक मच्चरदानी कहीं तुझे मलेरिया हो गया तो क्या क्या हो सकता है जानती है तू? तुझे में खून की कमी हो सकती है तेरा बच्चा कम वजन का पैदा हो सकता है यहां तक कि गर्वबती औरत को मलेरिया हो जाए तो उसका बच्चा गिर भी सकता है और मा की जान को भी खत्रा हो सकता है पर ऐसा कुछ नहीं होगा तूने सब कुछ बड़ी साफ़धान इसे किया है चब अब सोचा अब तुम मुझे जरा यह बताओ कि गर्वबती औरत को मलेरिया से क्या खत्रे होते है एक मामिक खुन की कमी हो सकती है दो बच्चा कम वजन का पैदा हो सकता है तीन बच्चा गिर भी सकता है चार मा की जान को भी खत्रा हो सकता है सही जवाब है मलेरिया गर्वबती औरतों के लिए खत्रनाक हो सकता है मामे खुन की कमी हो सकती है उसका बच्चा कम वजन का पैदा हो सकता है यहां तक कि बच्चा गिर भी सकता है और मा की जान को खत्रा हो सकता है